बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel paper hacker में। मैं Suraj Raj और आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं जो भी छात्र राम मनोहर लोहिया राम मनोहर लोहिया अवध यूनिवर्सिटी से स्टूडेंट है, उनके लिए मैं लेके आया हूँ Bsc 3rd year वालों के लिए। ये है Physics का फर्स्ट पेपर है, आप देख रहे हैं, जो आपका हाल ही में पेपर होने वाला है। तो सभी छात्रों से कहना चाहूँगा कि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। और मैं आपसे वादा कर रहा हूँ कि जो क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ इस क्वेश्चन के अलावा आपको कुछ और पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इन क्वेश्चनों को याद करके आप एट्टी फाइव परसेंट प्लस लेके आएंगे पक्का। इस बात को याद रखना है, मेरी बात को समझ लेना, क्योंकि आपको वो क्वेश्चन पढ़ना है जो आपके पेपर में आ रहा है। फालतू कुछ मत पढ़ो क्योंकि टाइम कम है, तो उस हिसाब से आपको पढ़ना है। देखिए मैं यहाँ जो बताने वाला हूँ वही क्वेश्चन को आप पढ़ के चले जाते हो तो आपको फेल करने वाला कोई पैदा नहीं है आपकी यूनिवर्सिटी के अंदर, ये मैं आपसे वादा कर रहा हूँ, समझ रहे हैं। बस ध्यान से समझ लीजिए इन क्वेश्चनों को। आप अपने एक बुक, नोट्स, गेस पेपर जो भी है आपके पास उसको ओपन करिए और उस पर टिक लगा लीजिए कि ये क्वेश्चन मुझे पढ़ के जाना है, बाकी कुछ नहीं पढ़ना है, बस इस तरीके से टिक लगाना है। चाहे उस पर लगा लीजिए, उस पर पेपर लिख दीजिए कि Paper Hacker लिख दीजिए, पी एच लिख सकते हो ऐसे करके, Paper Hacker पी एच, हर बार पे पी एच लिख दो। Paper Hacker ने ये क्वेश्चन बताए हैं, Paper Hacker ने ये क्वेश्चन बताए हैं, इस प्रकार से पी एच लिख दिया करो, Paper Hacker, इस तरीके से, समझ रहे ना। तो आपको याद रहेगा कि Paper Hacker द्वारा बताए गए क्वेश्चन है, ठीक है। तो आपको वो अपने बुक, नोट्स, गेस पेपर पर टिक लगा देना है। फटाफट ओपन करिए बुक को या फिर सीरीज वगैरह जो मार्केट से लेके आए। पहला क्वेश्चन आप लगाएंगे कि माइकलसन मॉर्ले का प्रयोग is most important, very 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 important question है बेटा, फटाफट लगा दीजिए, ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। उसके बाद फर्मी ऊर्जा क्या होती है, फर्मी लेवल को भी आपको याद करना है, फर्मी एनर्जी क्या होती है और फर्मी लेवल क्या होता है, स्तर जिसे बोलते हैं। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये शॉर्ट में आपको देखने को मिलेगा ये क्वेश्चन। और वहीं आपको बात की जाए आदर्श गैस समीकरण के बारे में आप याद करेंगे, आदर्श गैस समीकरण एक फिर से एक नया क्वेश्चन आपके सामने आ गया है और इस क्वेश्चन को आप टिक लगा लेंगे। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने बोला गया है कि आपको देखिए, पहले मैं आपको यहां देखो वेग के साथ द्रव्यमान की भिन्नता कैसे ज्ञात की जा सकती है, तो ये क्वेश्चन भी पूछा जा चुका है पहले भी, तो आप एक बार इस क्वेश्चन को देख के जरूर जाइए। एक बार क्वेश्चन को उसको पढ़ लेते हैं तो आप, मुझे लगता है कि उसका 50% आप बना बना के कर दोगे, बड़े आराम से पढ़ लोगे तो, ठीक है। उसके बाद में हम नीचे जाइए, एक ये ये आता है E बराबर एम सी स्क्वायर, ये सिद्ध करने के लिए बोलता है कि आइंस्टीन के द्रव्यमान ऊर्जा संबंध की द्रव्यमान ऊर्जा में संबंध बताइए आइंस्टीन के द्वारा, तो E बराबर एम सी स्क्वायर होता है, इसके बारे में आप पढ़ के जाएंगे। उसके बाद में नीचे आप जाइए, नीचे जो आपको दिखा रहा हूं देखो फर्मी डिराक वितरण इज मोस्ट इंपोर्टेंट है, जिसे हम एफ डी ड्रॉक्स के नाम से भी जानते हैं। और दूसरा होता है फर्मी डिराक विकिरण, एक होता है वितरण, एक होता है विकिरण, याद रखिए ये विकिरण आपको देखने को मिल रहा है और यहां मिल रहा है वितरण, ठीक है। तो याद रखिए फर्मी डिराक वितरण और फर्मी डिराक विकिरण, ठीक है, इन दोनों को अच्छी तरीके से आप पढ़ के जाएंगे, बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और मैं आपसे गारंटी के साथ कह सकता हूं ये पेपर में छपेगा, ये गारंटी के साथ बोल सकता हूं, ये क्वेश्चन आपके पेपर में आएगा, तुम देख लेना पक्का। देखो देखिए यहां बोला गया लारेंज रूपांतरण को याद करेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है। लारेंज रूपांतरण क्या होता है, चक्र, यह बोला गया चक्र स्पेन का विभाजन कोशिका में किस तरीके से होता है, चक्र स्पेन का जो विभाजन होता है वो कोशिका में कैसे होता है, ये क्वेश्चन भी आप याद करके जाएंगे। लारेंज रूपांतरण के समीकरण का उपयोग, जब सम, यहाँ देखो रूपांतरण पढ़ेंगे तो वहां समीकरण का उपयोग और नियम के बारे में याद करके कर लेना साथ ही साथ में, ठीक है। उसके बाद में आइंस्टीन के प्लांक वितरण नियम के बारे में, प्लांक वितरण विकिरण नियम के बारे में पढ़ लेंगे आइंस्टीन के। और नीचे हम जाएंगे कि लंबाई में संकुचन के बारे में पढ़ेंगे। और लुवेन प्रमेय क्या होती है, लुवेन प्रमेय को सिद्ध करने की विधि, बहुत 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 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आदर्श गैस समीकरण में ऊपर बता चुका हूं तो यहाँ पढ़ने की जरूरत नहीं है। ये जो क्वेश्चन आप देख रहे हैं वेग जोड़त्व और प्रमेय, देखो वेग और जोड़त्व प्रमेय जो होता है, जोड़ का प्रमेय जिसे बोल सकते हैं, जोड़ प्रमेय, वेग और जोड़ प्रमेय बोलते हैं रिडक्शन के बारे में, ठीक है। वेलोसिटी और रिडक्शन जो थीम होता है उसके बारे में आप अच्छी तरीके से पढ़ के जाएंगे। बहुत ज्यादा सूक्ष्म अवस्था किसे कहते हैं, आप इस क्वेश्चन को भी टिक लगा लीजिए, सूक्ष्म अवस्था के बारे में भी आप टिक लगा लेंगे। मैंने विकिरण नियम और वितरण नियम दोनों को आपको बता रखा है, विकिरण नियम ऊपर बता रखा है, वितरण नियम और भी पढ़ लेना कि आइंस्टीन के द्वारा जो विकिरण नियम और वितरण नियम के बारे में पढ़ लेना है। उसके बाद में मैक्सवेल के वेग वितरण के नियम के बारे में, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वेग वितरण नियम, मैक्सवेल के वेग वितरण नियम के बारे में बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। और नीचे हम जाएंगे पृथ्वी जड़त्व फ्रेम के बारे में पढ़ेंगे। जो जो क्वेश्चन आपको मिल जाए उसको आसानी से पढ़ लेना और जो नहीं मिलता है उसको छोड़ दीजिएगा। एक आध क्वेश्चन आपके गैस पेपर क्वेश्चन बैंक में नहीं मिल रहा है और आपको लगता है तो उसको छोड़ दीजिएगा, कोई इशू नहीं है। लेकिन आप जो जो क्वेश्चन मिल रहे हैं आपके गैस पेपर क्वेश्चन बैंक में उसको टिक लगा लो ध्यान से, ठीक है। बाकी एक दो क्वेश्चन आपको लगता है एक्स्ट्रा पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी मेरे हिसाब से, लेकिन आपका दिल करता है ना पढ़ लीजिए एक दो क्वेश्चन, तुम्हें लगता है कुछ और इंपॉर्टेंट है तो एक दो क्वेश्चन एक्स्ट्रा अपनी तरफ से पढ़ लेना, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मेरे हिसाब से कोई जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। यही क्वेश्चन आपके पेपर में छप रहे हैं। यहाँ देखो, यहाँ बोला गया है जो प्रोबेबिलिटी किसे कहते हैं, जिसे हम प्रत्येकता के नाम से जाना जाता है, ठीक है। द्रव्यमानहीन कण उदाहरण सहित आपको बताना, ये क्वेश्चन भी आपको याद कर लेना है। और उसके बाद में आता है, आप देख रहे हैं कि बोल्ट कह सकते हैं बोल्ट जमीन जो एंट्रोपी होता है उसमें संबंध आपको बताना है, बोल्ट जमीन एंट्रोपी संबंध के बारे में। और यहाँ बोला गया है R M S speed and most जो प्रबल स्पीड जो वैल्यू होती है, गतिमान जिसे बोल सकते हैं, इसको भी आप एक बार पढ़ के जाइएगा। और इसमें आपका आता है गति और वेग का वितरण के बारे में, गति और वेग के वितरण के बारे में आप याद करेंगे, गति और वेग के वितरण के बारे में आप याद करने वाले हैं, ठीक है ना। उसके बाद में हम नीचे जाएंगे, प्रमुख अभिग्रहित क्या होता है, ठीक है, इसको छोड़ देगा। और ये जो आप देख रहे हैं ना डॉपलर पृथक कह सकते हैं पृथुलन क्या होता है, जैसे इस एंट्रोपी रेखी होता है वो उसे डॉपलर पृथुलन बोलते हैं, तो ये आप अच्छे तरीके से व्याख्या कर लेना। उसके बाद में आता है ये देख सकते हो फोटोन is block body, जो चैम्बर होता है, आप इसको पढ़ लेंगे, एक बार इस क्वेश्चन को पढ़ के जाएंगे। और ये है थर्मोडायनेमिक जो प्रोबेबिलिटी होती है उसके सिद्धांत के बारे में आप पढ़ लेना, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और उसके बाद में हम बोलेंगे कि जो ताप की गति संबंधी अवधारणा है, गति अवधारणा अधिधारणा के जो अधिधारणा है उनके बारे में पढ़ लेना। और जो गैलीलियो संलक्षण नियम है, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। और कुल ऊर्जा के साथ वेग का वितरण, कणों का वितरण कैसे होता है, ये छोड़ दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। बाकी जो ऊपर मैंने आपको बताए हैं इन क्वेश्चन को आपको पढ़ के जाना है, बस यही पढ़ना है, बाकी कुछ और देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आप सभी को। तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना है और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर कर देना है। जैसे कि ये क्वेश्चन मैंने आपको छुड़वा रखे हैं तो इसको याद करने की ज़रूरत नहीं है। और जो भी आपको एक आध क्वेश्चन नहीं मिल रहा है तो उसको ज़्यादा टाइम बर्बाद मत करिए, बस उतना ही पढ़ के चले जाइए, यहाँ से बाहर कुछ नहीं जाएगा। चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना है। Thank you for watching this video. Channel को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें।